नमस्कार एप्रीवन मैं शाल नहीं आपका अपनी यूटूब चैनल की आडियल इस्टीटूट पर स्वागत करती हूँ बच्चों आज का हमारा टॉपिक है प्रत्य है हम आज प्रत्य को पहचानेंगे कि प्रत्य कितने आसानी कि हमको समझ में आता है इस त्रिक पर हम ध्यान देंगे तो हम सबसे हैं प्रत्य की डिखने माले और चलने वाले सब्दों को हम प्रत्य कहते हैं ये डिखनेंशन की रूप में बच्चों कि वोए सब्दान से जो कि ती ढपर कि अंत में लगकर क्या हर उसकी फड के अर्ट ना न² देते हैं उन्हें प्रहु तो आई युज़ा हम देखते हैं कि प्रथे फीन की कुछ जांब पर न का हम धोरा हम दैख Commons एक हमारा सब्द है दयालू तो दयालू में हमारा प्रत्य होगा बच्चे आलू और मूल सब्द आपका होगा दया लूंत दया प्लस आलू माली जी आपको बिध्यालाई दिया तो बिध्यालाई प्लस आलाई बराबर इतने आले प्रत्या लगे हाए और गुझे आपका फूं लिशत गर, ये अब मुंखत के बत्चनाहाट चिकना में सब्दोता है gm2018 आँ आध्ट आपकोयां तो चिकना अबट लिखावट आगर दिया कने कौन तरिक्टी है आप लगाएंके लिखावट कहीं किल किवल वट दिया रहे कां आफट दिया रहे त deserves a dpa क्या जिहांद रखिएगा कि लिख सकते ही लिखावट बना मूल सब्द आपको क्या होता है लिख होता है तो आपके पूछ लिएगा कि खर्टास में कौन सा प्रत्य तो आज प्रत्य लगाईएगा प्रत्य के प्रत्य के प्रत्य के होते हैं प्रत्य के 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 प्रत्य प्रत्य चाहे कित प्रत्य बोले या चाहे प्रिदंत प्रत्य बोले नमबार दो के बच्चों मारा आता है ताधीत प्रत्य तो यह तीतरा होता है ताधीत प्रत्य तो यह तीतरा होता है बच्चों उसको इस्त्री प्रत्य होता है बच्चों तो इस्त्री प्रत्य होता है बच फिज्बत्र प्रत्ये का मतलब होता है यह देखते हैं किकल प्रत्य प्रत्ये करया या रखिएगा प्रिया के अंत में लगने वाले प्रत्ये को हो क्रिया के मूल रूफ को हम धातु करते हैं जिसन तब ना लग जाए वहां समझ लेना क्रिया लिखना सोना पढ़ना हसना घाना तो जिसनी लाश में ना लगा रहे बग्चों क्या होता है ट्रीया होता है तो प्रित प्रत्ते दे बाले समझ झाल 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 झाल